4G SCHOOL के ऑनलाइन तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। पाँचवीं जमात उर्दू बाल भारती, सबक नंबर चौदह, एक ख्वाब। आज की इस वीडियो में हम इस सबक के सवाल जवाब हल करने वाले हैं। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है सबक की या फिर आप दोबारा देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, आप वहां से उसे देख सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल 4G SCHOOL को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करें, इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। सबक नंबर चौदह, एक ख्वाब, इसके मुसन्निफ़ है शमीम हनफी। पहला सवाल है, एक जुमले में जवाब लिखिए। पहला सवाल है उसमें, ख्वाब किसने देखा? जवाब, एक बड़े मियाँ ने ख्वाब देखा। नंबर दो, पेट की किस किसने हंसी उड़ाई? जवाब, मुंह, जबान, दांतों ने मिलकर पेट की हंसी उड़ाई। नंबर तीन, पैरों ने क्या तजवीज़ पेश की? जवाब, पैरों ने यह तजवीज़ पेश की कि हम सबके सब पेट के लिए कुछ करना धरना छोड़ दें। नंबर चार, आदत के मुताबिक बड़े मियाँ बिस्तर से क्यों ना उठ सके? जवाब, बड़े मियाँ सचमुच नहीं जागे थे, वो ख्वाब में ही जागे थे, इसलिए आदत के मुताबिक बिस्तर से उठ ना सके। नंबर पाँच, किसी को खुद से कमतर ना समझने का क्या फ़ायदा है? जवाब, किसी को खुद से कमतर ना समझने का ये फ़ायदा है कि ज़िंदगी की गाड़ी सेहत और सुकून के रास्ते पर चलती है। अगला सवाल देखते हैं, मुख्तसर जवाब लिखिए। पहला है इसमें, ख्वाब में पैरों ने पेट से क्या कहा? जवाब, ख्वाब में पैरों ने पेट से कहा, पेट रे पेट तू मोटा भी है और अकल का खोटा भी, काम का ना काज का, दुश्मन अनाज का। हम दिन भर चलते फिरते हैं, बाजार जाते हैं, खाने पीने का सामान लाते हैं, तू बस खाता है और चैन की बंसी बजाता है, निठल्ला कहीं का। नंबर दो, पैरों की बात सुनकर हाथों ने क्या कहा? जवाब, पैरों की बात सुनकर हाथों ने कहा, हाँ हाँ, पैर ठीक ही कहते हैं, अब हम ही को देख, हम कितनी मेहनत करते हैं, बाग की सफाई, गेहूं की पिसाई, फिर आग जलाना, खाना पकाना, ये सब हमारे काम, और तू सब कुछ चटकर जाता है मुफ्त खोरा। नंबर तीन, मुंह, जबान और दांतों ने पेट को क्या खरी खरी सुनाई? जवाब, मुंह, जबान और दांतों ने पेट को खूब खरी खरी सुनाई। कहने लगे, हम ना होते तो क्या होता, क्या तू बाजार जाता, क्या किस्म किस्म के पकवान उड़ाता, हाथ पांव अपना काम कर चुकते हैं तो खाना हम चबाते हैं, उसका मज़ा हम बताते हैं, इसे मैदे तक हम पहुंचाते हैं, पेट रे पेट तू हो मलिया मेट। नंबर चार, बड़े मियाँ ने बिस्तर से उठना चाहा तो क्या महसूस किया? जवाब, बड़े मियाँ ने बिस्तर से उठना चाहा तो महसूस किया कि पाँव बेजान होकर रह गए हैं। फिर हाथ हिलाने की कोशिश की तो हाथों ने भी कोई हरकत ना की, ना मुंह खोल सके, ना जबान से कुछ बोल सके। यूं लगता था जैसे बीमार पड़ गए हों।
नंबर पाँच, हाथ पाँव मुंह ज़बान और दांत को अपनी गलती का एहसास कब हुआ? जवाब, जब हाथ पाँव मुंह ज़बान ने अपने काम करना बंद कर दिए तो पेट भी बेचारा कुछ ना कर सका, वो पिचक गया था और बेजान पड़ा रहता। ये सब देखकर हाथ पाँव मुंह ज़बान और दांत को अपनी गलती का एहसास हुआ और वो समझ गए कि पेट ही ने इन्हें अपनी रही सही ताकत के बल पर अब तक जिंदा रखा था। नंबर छः, ख्वाब से जागने के बाद बड़े मियाँ ने क्या देखा? जवाब, ख्वाब से जागने के बाद बड़े मियाँ ने देखा कि इनके पाँव चल सकते थे, हाथ बोझ उठा सकते थे, मुंह खुल सकता था, ज़बान चल सकती थी, दांत खाने का निवाला चबा सकते थे, वो बिल्कुल भले चंगे थे। अगला सवाल देखते हैं, मुंदरजा ज़ैल मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। पहला है चैन की बंसी बजाना। SCHOOL से छुट्टी पाकर तमाम बच्चे चैन की बंसी बजा रहे हैं, इसका मतलब है बहुत आराम से बैठना। हंसी उड़ाना, किसी का मजाक उड़ाना। कीचड़ में गिरने पर सबने हिना की हंसी उड़ाई। नंबर तीन, पंजे झाड़कर पीछे पड़ना, यानी कि हर वक्त पीछे लगे रहना। गली में नया कुत्ता आने पर तमाम पुराने कुत्ते पंजे झाड़कर उसके पीछे पड़ गए। चुप साध लेना, खामोश हो जाना। चोरी पकड़े जाने पर राहिल के साथियों ने चुप साध ली। जली कटी सुनाना, इसका मतलब है कि बुरा भला कहना। काम ना करने पर मालकिन ने नौकरानी को खूब जली कटी सुनाई। अगला सवाल देखते हैं, काम का ना काज का दुश्मन अनाज का। ये एक कहावत है जो इस सबक में आई है। कहावत से बात में जोर पैदा होता है। अपने उस्ताद की मदद से नीचे दी हुई अधूरी कहावतों को मुकम्मल कीजिए। यहाँ पर हम देखेंगे जो कहावतें आपको दी है उसे किस तरह से मुकम्मल किया गया है। मान ना मान मैं तेरा मेहमान, आम के आम गुठलियों के दाम, आसमान से गिरा खजूर में अटका, चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, जब तक सांस तब तक आस। गौर करके बताइए, अगर आंख और कान काम करना छोड़ दे तो क्या होगा? जवाब, अगर आंख काम करना छोड़ दे तो ये दुनिया हमारे लिए अंधेरी हो जाएगी। हम दुनिया की रंगीनियों और रौनकों से महरूम हो जाएंगे। हमें हर काम के लिए सहारे की ज़रूरत होगी। अगर हमारे कान काम करना बंद कर दे तो हमें सुनाई नहीं देगा, कौन क्या कह रहा है इसका इल्म हमें नहीं होगा। रास्ता चलते वक्त पीछे से आने वाली सवारियों के हॉर्न की आवाज़ भी हमें नहीं सुनाई देगी। हादसे से दो चार होने का इम्कान बढ़ जाएगा। आँख और कान की नेमतों से हम अगर महरूम हो जाएं तो हमें कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। ज़िंदगी अजीरन होकर रह जाएगी।
आखिरी सवाल है सरगर्मी। पेट, हाथ, पैर, मुंह, ज़बान और दांत को किरदार बनाकर इस कहानी को ड्रामे की शक्ल में पेश कीजिए। ये आप अपने उस्ताद की मदद से, अपने टीचर की मदद से अपने जमात में इसे इंशाल्लाह कीजिए। और अगर आपको इसमें कोई दिक्कत पेश आती है तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, इंशाल्लाह हम इसको भी हल करने की कोशिश करेंगे इस हमारी अगली वीडियो में। तब तक के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। हमारे चैनल 4G SCHOOL को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करें, इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।